दोस्तों, lt grade नई शिक्षक भर्ती 2022 के विज्ञापन को लेकर के आयोग के माध्यम से पुष्टि कर दी गई है कि अर्हता का जो विवाद है वो खत्म हो चुका है। आवेदन इसी माह से स्टार्ट हो सकते हैं। ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी और सही मायने में अब जाकर के खुशखबरी आपको मिली है। जिस भर्ती का आप लंबे समय से पिछले चार वर्षों से इंतजार कर रहे थे, अब इसको लेकर के इंतजार आपका इसी महीने खत्म होने वाला है। सुबह के न्यूज़पेपर में भी काफ़ी कुछ देखने को मिला था, लेकिन तब भी मैंने आपको यही बोला था कि इस प्रकार की जानकारियां हमेशा ही देखने को मिलती हैं, लेकिन अब ये सही मायने में आपको खुशखबरी देखने को मिलेगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान जी के द्वारा यहाँ से जो है निदेशालय पर जाकर के अधिकारियों को ज्ञापन भी सौंपा गया है, जिसके क्रम में कई बड़ी जानकारियां सामने निकल कर आ रही हैं, जो कि आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। और ये उन भी अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है जो LT 2018 के हैं, साथ ही जीआईसी 2020 के ज्वाइनिंग को लेकर के भी बड़ी जानकारी सामने निकल कर आ रही है। एक अभ्यर्थी के द्वारा हमेशा सवाल किया जाता है कि सर वेटिंग लिस्ट का क्या हुआ राजवीर सिंह के द्वारा, तो उनका भी जवाब आज के इस वीडियो में मिल जाएगा, क्योंकि वो अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा परेशान है। जब भी मैं LT का वीडियो डालता हूँ उनका कमेंट जरूर से देखने को मिलता है, लगभग डेढ़ दो सालों से। अब यहाँ से देखने को मिलेगा कि LT GIC 2022 एवं जो है प्रवक्ता जीआईसी 2022 के नए विज्ञापन तथा LT GIC 2018 के द्वितीय सूची में चयनित एवं प्रवक्ता जीआईसी 2020 के चयनित अभ्यर्थियों को अवगत कराना है कि नया विज्ञापन तथा पोर्टल नियुक्ति पद स्थापन को लेकर के प्रतियोगी छात्र मोर्चा की टीम ने माध्यमिक शिक्षा निदेशक लखनऊ श्रीमती सरिता तिवारी जी से एवं अपर शिक्षा निदेशक राजकीय के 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 गुप्ता जी से लखनऊ में मिला और वार्ता की है। वार्ता के क्रम में शिक्षा निदेशक ने बताया कि LT GIC 2018 के द्वितीय सूची में चयनित अभ्यर्थियों के लिए पोर्टल 20 सितंबर तक खोला जाएगा। ये बड़ी जानकारी है और उसके दो दिनों के अंतर्गत जो है जीआईसी प्रवक्ता 2020 का भी पोर्टल खोला जाएगा। समकक्ष आहारता के विवाद पर भी उन्होंने कहा कि इस मुद्दे पर एक कार्यशाला का गठन किया गया था, जिसकी भी जानकारी मैंने आपको दी थी कि एक कार्यशाला का गठन किया गया था, जिसकी रिपोर्ट शासन को भी भेज दी गई है। ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि विवाद खत्म हो चुका है, रिपोर्ट भी शासन को भेज दी गई है और इनके द्वारा ये भी कहा गया है कि संभवत शासन द्वारा जो जो तैयार रिपोर्ट है ये लोक सेवा आयोग को भी भेज दी गई होगी। अतः लोक सेवा आयोग को नया विज्ञापन जारी करने में अब कोई भी दिक्कत या फिर परेशानी नहीं होनी चाहिए, ऐसा कहना है निदेशालय का। प्रतियोगी छात्र मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान जी ने बताया कि बहुत जल्द प्रतियोगी मोर्चा का एक प्रतिनिधि मंडल सचिव लोक सेवा आयोग से मिलकर इस बात की तस्दीक करेगा कि निदेशालय द्वारा समकक्ष आहारता विवाद का समाधान कर दिया गया है ताकि नया विज्ञापन जल्द से जल्द जारी हो सके। तो ये सही मायने में बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर आ चुकी है। अब आप सभी तैयार हो जाइए इस भर्ती में शामिल होने के लिए और इस भर्ती में अपनी एक सीट पक्की करने के लिए। देखिए, अभी तक जो नोटिफिकेशन था ये इसलिए मात्र नहीं जारी हो रहा था क्योंकि यहाँ से जो नया विवाद है ये बना हुआ था, वरना सात हजार पदों का तो यहाँ से अधियाचन मिल चुका है। इक्यासी पदों का अधियाचन पहले भी मिला हुआ था, लेकिन तब भी यही मैटर था और इसीलिए विज्ञापन नहीं जारी हुआ था। लेकिन अब यहाँ से विज्ञापन इसी महीने जारी होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। Thank you so much.